JEE mains में 99 परसेंटाइल लाना क्या बहुत ज्यादा मुश्किल लगता है? रुको जरा, आज हम कंप्लीट स्ट्रैटेजी डिस्कस करने वाले हैं, जिससे मैंने खुद JEE मेंस में 99.74 परसेंटाइल लाई थी, वो भी फर्स्ट अटेम्प्ट में। आप भी इजीली JEE मेंस में 99 प्लस परसेंटाइल ला सकते हैं, चाहे अभी आप किसी भी लेवल से स्टार्ट कर रहे हो। एक एक चीज हम आज डिस्कस कर रहे होंगे, तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। हम वीडियो में टोटल 10 डिफरेंट फैक्टर्स की बात करने वाले हैं जो पूरी JEE प्रिपरेशन को सम अप कर देंगे। सबसे पहला पॉइंट आता है कोचिंग। कोचिंग में मैंने बेसिकली दो मेन कोचिंग इंस्टीट्यूट्स को ज्वाइन किया था, एलन और फिटजी। साथ के साथ 2 इयर्स के टाइम पे मैं मेनली डिपेंडेंट रहा था होम एंड ऑनलाइन ट्यूशंस पे, जो कि मेरे पर्सनल ट्यूटर्स लगे हुए थे। सबसे पहले बात करें एलन की, तो एलन मैंने इलेवेंथ क्लास में ज्वाइन किया था और वो उससे मैं 2 इयर्स तक थोड़ा बहुत क्लासेस अटेंड करता रहता था। फिटजी मैंने मेनली मॉक टेस्ट सीरीज के लिए ज्वाइन किया था, जो कि फिटजी की ए I T S होती है और उसकी मैं कभी कभार क्लासेस लगा लेता था कुछ टॉपिक्स के लिए जो मुझे समझने होते थे। बाकी रिवीजन के टाइम पे मैंने वेदांतु, कंपटीशन और ई सरल ज्वाइन किए थे और ऐसे ही फिजिक्स वाला के भी सार-, सारथी प्रोग्राम को मैं फॉलो करता रहता था। तो ये सब इन शॉर्ट मैंने फॉलो किया था। बाकी मेनली 2 इयर्स तक मैं हर रोज 4 टू 5 आवर्स की पर्सनल ट्यूशंस रखता था, जिससे मैं टीचर से अपने सारे डाउट्स क्लियर करता रहता था। वो मैं Achievers home and online tuition से पढ़ता था खुद, जो जिसका मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया, वहां से जाके अपने लिए भी एक पर्सनल ट्यूटर बुक कर सकते हैं जो आपको वन टू वन सिर्फ आपको पढ़ा रहे होंगे। बाकी अब हम आते हैं सेकंड पॉइंट पे। अब हम बात करते हैं सेकंड पॉइंट की। सेकंड पॉइंट से हमारा नोट्स। नोट्स JEE प्रिपरेशन के टाइम पे अपने आप में एक इंपॉर्टेंट चीज होती है, लेकिन इतना भी इंपॉर्टेंट नहीं जितना आजकल लोगों ने उसे बना रखा है। मैं तो कहता हूं कि थ्योरी से ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके क्वेश्चंस होते हैं, क्योंकि JEE के फाइनल एग्जाम में आपके क्वेश्चंस आने हैं, सिर्फ थ्योरी आपकी नहीं पूछी जानी है। क्या मैंने अपने टाइम पे प्रिपरेशन के टाइम पे खुद नोट्स बनाए थे? हाँ जरूर, मैंने अपने टाइम पे एक बार नोट्स जरूर बनाए थे, ताकि जो टीचर पढ़ा रहे होते थे मैं उसको साथ साथ लिखता रहता था, ताकि वो मेरे दिमाग में बैठता जाए। लेकिन क्या मैंने उन्हें बार बार रिवाइज करके उन्हीं सेम क्वेश्चंस को बार बार प्रैक्टिस किया था? मैंने ऐसा बिल्कुल नहीं किया था कि वो क्वेश्चंस याद करने वाली या फिर रट्टा मारने वाली बात हो जाती है, रादर देन कि आप कॉन्सेप्ट समझ रहे हो। उसके अलावा तीसरा एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है बुक्स का। हमारा बुक्स में मैंने बहुत सारी बुक्स की थी ऑनेस्टली, आपको इतनी करने की जरूरत भी नहीं है। मुझे एक्चुअली बुक्स खरीदने का, रखने का, अपने पास स्टोर करने का बहुत ज्यादा शौक था, तो मैंने एक्चुअली बहुत सारी बुक्स ली थी जिनको मैं एंड में पूरा कंप्लीट कर भी नहीं पाया था। मेनली जो मैंने बुक्स की थी वो मैं आपको बता देता हूँ। फिजिक्स में मैं स्टार्ट करने के लिए एच सी वर्मा सर की बुक हमेशा फॉलो करता था, हर चैप्टर की थ्योरी और उनके जो बेसिकली थ्योरी क्वेश्चंस होते थे उनको करने के लिए। एक भाई वो मेरा एक दो दिन में कंप्लीट हो जाती थी। तो उसके बाद में आता था फिजिक्स गैलेक्सी या सेंगेज। इन दोनों बुक्स में से मैं कोई भी एक चैप्टर के लिए एक बुक करता था। फॉर एग्जाम्पल अगर आप जानते हो तो लास्ट का जो आपका सेमीकंडक्टर्स वगैरह वाले चैप्टर्स है वो फिजिक्स गैलेक्सी में नहीं है, तो मॉडर्न फिजिक्स वाला मोस्टली पार्ट और ई एम वेव्स वगैरह ये सब मैंने मोस्टली पार्ट आपका सेंगेज से किया था, जबकि इलेवंथ की पूरे मैकेनिक्स, थर्मोडायनेमिक्स ये सब मैंने फिजिक्स गैलेक्सी से की थी। बाकी अब बात की जाए केमिस्ट्री की, तो केमिस्ट्री में एक बहुत ज्यादा पॉपुलर ट्रियो सेट है, एन अवस्थी सर की फिजिकल केमिस्ट्री की JEE मेंस एडवांस की बुक, एम एस चौहान सर की एडवांस प्रॉब्लम्स वाली बुक और वी के जायसवाल सर की जो आपकी इनऑर्गेनिक की बुक आती है प्रॉब्लम्स वाली, इन तीनों को तो मैंने कंप्लीटली ऑलमोस्ट 100% सॉल्व किया था। बाकी मैं केमिस्ट्री में सेंगेज को भी बीच में थ्योरी के लिए रेफर करता रहता था, कभी कभार थोड़े से क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने के लिए, और भी बुक्स में ऐसे हल्का फुल्का चैप्टर वाइज थोड़ा वेरी करता रहता था। बाकी तीन बुक्स को तो मैंने 100% सॉल्व किया था। बाकी अब आ जाते हैं हमारा मैथमेटिक्स। मैथ्स के लिए मैं बता सकता हूँ सेंगेज से अच्छी book, one of the best books है। उसके अलावा आपको कोई बुक करने की जरूरत नहीं है, आपका एडवांस तक काफी अच्छे लेवल तक कर देती है। मैंने खुद मैथ्स में सारे चैप्टर्स के लिए पूरे दो साल के टाइम पे सिर्फ सेंगेज को फॉलो किया था। हाँ, बीच में मैं समीर बंसल सर की थाउजेंड चैलेंजिंग प्रॉब्लम्स वाली जैसे वो बुक आ जाती है उसको मैं रिविजन के टाइम पे करता था, या फिर ब्लैक बुक को मैं बीच बीच में थोड़ा बहुत करता रहता था। बाकी और मैंने बहुत ज्यादा इसके अलावा बुक्स को मैथ्स में फॉलो नहीं किया था। अब हम आते हैं अपने फोर्थ पॉइंट पे। फोर्थ पॉइंट आते हैं one of the most important जो JEE के बच्चों के लिए होते हैं वो होते हैं मॉक टेस्ट। मॉक टेस्ट मैंने पर्सनली बोलूं तो मैंने बहुत सारे सॉल्व किए थे, शायद ही किसी ने इतने मॉक टेस्ट सॉल्व किए होंगे। मुझे एक्चुअली मॉक टेस्ट और अपने मार्क्स देखने का बहुत ज्यादा शौक होता था, इसलिए मैं पूरे दो साल के टाइम पे ऑलमोस्ट हर वीक एक मॉक देता था। और अक्टूबर नवंबर के बाद तो मैंने सारी हदें पार कर दी थी। मैं हर वीक टू से थ्री मॉक्स तो मिनिमम देता था और कभी कभार तो मैं हर वीक भी मॉक देता था। और लास्ट के टाइम पे दिसंबर के अराउंड में हर रोज दो मॉक्स देना शुरू हो गया था, जिसके साथ साथ कंप्लीट एनालिसिस करना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। ये मैं बहुत ही ज्यादा कॉन्फिडेंस से कह सकता हूं कि मैंने अपने दो साल के प्रिपरेशन के टाइम पे सारे मॉक्स का कंप्लीट एनालिसिस किया था, अपने सारे गलतियों से मैं सीखता गया था। एक और मैं अपनी प्रिपरेशन के आपको एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टिप बता देता हूँ, अगर आप उसको मतलब समझना चाहें तो आप समझ सकते हैं। बेसिकली मैंने दो साल के टाइम पे अपने प्रिपरेशन के टाइम पे थ्योरी को सिर्फ 20% टाइम दिया होगा, बाकी मैंने अपने 60% टाइम क्वेश्चन सॉल्विंग को ही दिया था। 60 to 80% time question solving और मॉक टेस्ट बेसिकली मैं कह सकता हूँ कि मैंने दिया था, क्योंकि मैं ये समझता था कि JEE के फाइनल एग्जाम में मुझे फाइनली एक नया क्वेश्चन आने वाला है, तो उसके लिए मुझे बहुत ज्यादा वेराइटी ऑफ क्वेश्चंस प्रैक्टिस किए होने चाहिए। तो मैं ऑलमोस्ट हर रोज क्वेश्चंस ही प्रैक्टिस करता रहता था और जो कॉन्सेप्ट्स मुझे पूरे नहीं भी समझ में आए होते थे मैं कुछ के सॉल्यूशंस पढ़ लेता था, जिससे मुझे कॉन्सेप्ट्स बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो जाते थे और क्वेश्चंस में उन्हें अप्लाई कैसे करना है वो दोनों एक ही तीर से मैं दो निशाने मार के इजीली कर लेता था। बाकी आपको भी मॉक टेस्ट बेसिक मैं ये रिकमेंड करूंगा कि एटलीस्ट पूरे दो साल के प्रिपरेशन के टाइम पे 21 डेज 3 वीक्स में आपको एक मॉक टेस्ट तो कम से कम देना चाहिए, ये एक बेयर मिनिमम है। बाकी अगर आप हर टू वीक्स में 15 दिन में एक मॉक टेस्ट दे पाए तो वो बहुत ही अच्छी बात है। और लास्ट के प्रिपरेशन के टाइम पे भी आपको वीक में कम से कम two to three mock test देना तो कंपलसरी होना चाहिए, आपको स्ट्रिक्ट रिजाइम फॉलो करना होगा, तभी आप JEE इजीली क्रैक कर पाएंगे। फिफ्थ पॉइंट आता है हमारा डाइट का। दो साल की प्रिपरेशन में डाइट भी एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर प्ले करती है। आपको बहुत कम भी नहीं खाना और बहुत ज्यादा भी नहीं खाना। बहुत कम खाने से आपका अगर ब्रेन ही प्रॉपरली फंक्शन नहीं करेगा तो आपकी आउटपुट इतनी ज्यादा नहीं आ रही होगी, और बहुत ज्यादा खाने से भी आप लेजी फील कर सकते हैं।
मैं पर्सनली पूरे शुरू से बहुत ज़्यादा फूडी रहा हूँ, तो मैं हाँ बहुत ज़्यादा खाता था, लेकिन मैं प्रेफर करता था कि मैं हेल्दी फूड ही खाऊं जिससे मेरा माइंड भी एक्टिव रहे। एक बॉडी साइकिल को भी मेंटेन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, जो कि इसी में ही आ जाता है। अगर आप सुबह सुबह उठ पाएंगे, सुबह पाँच या छः बजे, तो वो बहुत ज़्यादा बेटर रहेगा कि तब आपका माइंड बेस्ट फंक्शन कर रहा होता है और फिर आप around eight to nine o'clock तक ब्रेकफास्ट कर लेंगे तो आपकी पूरी बॉडी साइकिल कंप्लीट डे के लिए मेंटेन हो जाती है। सिक्स पॉइंट आ जाता है, one of the most important points, revision का। जो आपने दो साल में बेसिकली सारी कॉन्सेप्ट्स पढ़े इतने सारे, उनको आखिरी में आपको इकट्ठा करके पेपर में फाइनली प्रेजेंट कैसे करेंगे और उसी से ही डिटरमाइन होगी कि आपका मार्क्स और रैंक कैसे आने वाला है। तो रिविजन ही वो पॉइंट होता है जहां पे बहुत सारे बच्चे मेजोरिटी ऑफ द स्टूडेंट से आगे निकल जाते हैं और वही फाइनली 99, 99.5 और 100 परसेंटाइल स्कोर कर रहे होते हैं, क्योंकि उन्हें पता होता है कि फाइनल रिवीजन आपको आखिरी निशाना कैसे मारना है। आज हम वही अभी डिस्कस करते हैं कि रिवीजन आपको कैसे करनी चाहिए। मैं पर्सनली रिवीजन को मोस्टली क्वेश्चंस के थ्रू ही की थी। लास्ट के जो मेरे बेसिकली दिन थे, लास्ट टू मंथ्स, उसमें मैं ट्वेल्व आवर्स में से basically eight to nine hours mock test और उसके एनालिसिस करता था। मैं हर रोज दिन में दो मॉक टेस्ट देता था और उसके एनालिसिस में दो से तीन घंटे लगाता था, जिसमें मुझे अपनी सारी गलतियों का पता चल जाता था। उससे मुझे अपने वीक कॉन्सेप्ट्स भी पता चल जाते थे। वन टू टू आवर्स में अपने वीक चैप्टर्स की सॉल्विंग में लगाता था ताकि वो मेरे थोड़े और स्ट्रेंथन हो जाए, क्योंकि JEE मेंस आज के दिन काफी ज्यादा ईजी लेवल पे आता जा रहा है, लेकिन उसमें आपका सिलेबस कवरेज भी अब काफी ज्यादा मैटर करने लग गया है। बाकी फिर मैं लास्ट टू आवर्स जो होते थे वो अपने एक टू ए टू जेड एक एक करके सारे कॉन्सेप्ट्स को रिवाइज करने में लगाता था। तो ये होता था मेरा ओवरऑल रूटीन। बाकी आप भी क्या कर सकते हैं, आजकल आपको ही पता है कि ऑनलाइन आपको ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन में पूरे चैप्टर की रिवीजन कराने वाली ऐसी शीट्स मिल जाती है, आप उनको प्रैक्टिस कर सकते हैं। उससे आपको अपने वीक टॉपिक्स पता चल जाएंगे हर चैप्टर के और फिर आप उनको धीरे धीरे पढ़ना शुरू कर सकते हैं अगर आपके पास बहुत ज्यादा टाइम है। अगर आपके पास आखिरी के आप दस पंद्रह दिन में वीडियो देख रहे हैं तो बस आपको मॉक टेस्ट करने चाहिए और जो जो क्वेश्चन आपको इनकाउंटर होते जा रहे हैं आपको वो वो कर लेने चाहिए। तब आप सिर्फ वीक टॉपिक्स को करते जाएंगे तो फिर आपके थोड़ा सा सेल्फ कॉन्फिडेंस में इशू हो सकता है और आप फाइनल डे पे फॉल्टर ना कर जाए। इसलिए आपको अपने स्ट्रॉन्ग टॉपिक्स को स्ट्रेंथन करते जाने, उनको मॉक टेस्ट के थ्रू प्रैक्टिस करते जानी है और वीक टॉपिक्स आपको एनालिसिस से पता चलते जाएंगे, उनको साथ साथ कवर अप थोड़ा बहुत करते जाना है साथ के साथ चलते हुए। तो ये था रिविजन का फंडा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट पे। नेक्स्ट हम बात करते हैं डाउट्स की। डाउट्स एक बहुत ज्यादा इग्नोर्ड फैक्टर है जो बच्चे के मन में बहुत ज्यादा स्ट्रेस क्रिएट करता है और बच्चे धीरे धीरे इन्हें इग्नोर ही करना शुरू कर देते हैं। तो डाउट्स आपको साथ के साथ क्लियर करना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि वही वो चीज है जो कि फाइनली आपके एग्जाम में भी आ सकती है और उस दिन अगर आप ना कर पाए तो फिर बहुत ज्यादा बड़ा इशू हो जाएगा। उससे अच्छा है कि आप उनको साथ के साथ क्लियर करते रहे, कॉन्सेप्ट को भी समझते रहे, उससे आपका कॉन्फिडेंस भी साथ के साथ इंप्रूव करता रह जाएगा। बेसिकली आप तीन तरीके से डाउट्स को सॉल्व कर सकते हैं। पर्सनली जो मैंने किया था और जो बेस्ट वे है वो है कि मैंने अपने पर्सनल ट्यूटर्स से मैं डाउट्स पूछता रहता था।
जैसे मुझे कोई डाउट आता है मैं उन्हें भेज देता हूँ और हम क्लास में वन टू वन डिस्कस कर लेते हैं। बाकी अगर आप इतना अभी के लिए अफोर्ड नहीं कर सकते तो और भी आपके लिए बहुत दो अच्छे ऑप्शंस है। सबसे पहले तो आप उसको नॉर्मली गूगल लेंस कर लीजिए और बहुत सारी वेबसाइट्स आज के दिन आपको मिल जाएंगी जो आपको उसका सॉल्यूशन ऑन द स्पॉट बता देंगी, आप उन्हें रेफर कर सकते हैं। या फिर पीडब्ल्यू है या फिर बाकी ऐप्स है जिनकी पेड सब्सक्रिप्शन आप ले सकते हैं, जिसके साथ आपको डाउट सॉल्विंग ऐप्स मिल जाते हैं, आप उसके थ्रू भी क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। बाकी जो एक टीचर एंड मोमेंट पे सॉल्व करा देते हैं वो दो कॉन्सेप्ट्स आपको और समझाते हैं, वैसा तो कोई नहीं कर सकता, तो हो सके तो आपको एक पर्सनल ट्यूटर को ही अफोर्ड कर सकते हैं, तो जरूर लेना चाहिए। उसका लिंक मैंने आपको बता दिया कि आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए फोन नंबर पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। बाकी अब हम नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आते हैं टेस्ट सीरीज। बच्चे यहाँ वहां बहुत ज्यादा इसके लिए ढूंढ रहे होते हैं। मैं आपको क्लियर कट बता देता हूँ मेजॉरिटी टेस्ट सीरीज जो है और मैंने कौन कौन सी की थी। बेसिकली मैंने तो एक तो एलन की स्कोर टेस्ट सीरीज होती है, वो मैंने पूरा रिगरसली हंड्रेड परसेंट टेस्ट मैंने उसके सॉल्व किए थे बिल्कुल अच्छे से, और उसका एनालिसिस भी मैं करता था। उसका लेवल जरूर आपके फाइनल JEE मेंस से थोड़ा ऊपर रहता है, लेकिन उससे आपको कॉन्सेप्ट क्लैरिटी आ जाएगी। और अगर वो टू कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चंस पूछ रहे हैं तो सिंगल कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन अगर JEE मेंस पूछेगा तो वो आपसे इजीली सॉल्व हो जाएगा और आपकी टाइमिंग एंड एक्यूरेसी भी उससे बढ़ती रहती है। बाकी मैं फिटजी की ए I T S करता था, वो अगर आप सिर्फ JEE मेंस की तैयारी करें तो मैं आपको बिल्कुल नहीं रिकमेंड करूंगा कि अगर आप वो करें। अगर आप JEE advanced की तैयारी करें तो उसके लिए वो बहुत ही ज्यादा अच्छी रहती है, क्योंकि वो आपको डेप्थ, डेप्थ ऑफ कॉन्सेप्ट में बेसिकली ट्रैप करते हैं। तो मेंस के लिए तो वो ठीक ठीक सी है, लेकिन एडवांस के लिए वो काफी ज्यादा अच्छी हो जाती है। बाकी फिर आप और भी टेस्ट सीरीज होती है मार्केट में, जैसे मैथ ऑन गो की, कॉम्पिटिशन की, फिजिक्स वाला की, आप इन सबको भी फॉलो कर सकते हैं। मैंने पर्सनली इनके सिर्फ बीच बीच में थोड़े बहुत टेस्ट देता रहता था, रेगुलरली मैंने आज तक पूरी टेस्ट सीरीज सिर्फ ये दो ही सॉल्व की थी। ओह, पढ़ते हो तो बहुत ज्यादा नींद आती है, लेकिन नहीं आएगी अगर प्रॉपर स्लीप लोगे। कम स्लीप लेने के चक्कर में पढ़ते हुए भी नींद आती है। प्रॉपर मिनिमम सिक्स आवर्स की स्लीप और मैक्सिमम एट आवर्स की स्लीप, सिक्स टू एट आवर्स की आपकी डेली की स्लीप होनी चाहिए और एक रेगुलर स्लीप साइकिल होना चाहिए। ऐसा नहीं कि कभी दो बजे तक पढ़ रहे हैं तो कभी रात के नौ बजे ही सो रहे हैं। प्रॉपर मैं तो रिकमेंड करूंगा कि आप सुबह, अ, दस बजे, अ, सॉरी रात के दस बजे आप सो जाए और सुबह पांच बजे उठ जाए। सेवन आवर्स की स्लीप बिल्कुल आइडियल होती है। अगर आप चाहे तो आप fifteen to, uh, minutes to half an hour का एक दिन में भी नैप ले सकते हैं, उससे आप और भी ज्यादा रिफ्रेश फील करेंगे। ध्यान रखिएगा, जितना ज्यादा मतलब, अ, प्रॉपर स्लीप लोगे उतनी ज्यादा ही पढ़ाई में भी एफिशिएंसी आएगी। इसी बात पे एक कहावत याद आ रही है हिंदी की, अंत भला तो सब भला। अल्टीमेटली आपका एग्जाम डे पे कैसी परफॉर्मेंस रहने वाली है वही आपकी सबसे ज्यादा मैटर कर रही होगी। फर्क नहीं पड़ता कि आपने दो साल के दौरान किसी बच्चे से कम मेहनत की है कि ज्यादा मेहनत की है, आपका फाइनल एग्जाम कैसा जा रहा होगा उसी बेसिस पे आपको सब लोग जज कर रहे होंगे।
लेकिन फर्क नहीं पड़ता, आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। आपको एक नॉर्मल मॉक टेस्ट की तरह ही बस एग्जाम देके आ जाना है, फाइनल एग्जाम की तरह, और उसका बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा प्रेशर नहीं लेना है, क्योंकि जितना ज्यादा प्रेशर लोगे उतना ही ज्यादा आपके सिली मिस्टेक्स करने की टेंडेंसी बढ़ती जाती है, उतना आपका दिमाग नहीं चलता, दिमाग चोक हो गया एग्जाम में तो क्वेश्चंस आगे करने के लिए मुश्किल हो जाती है। बाकी अगर बाय चांस एग्जाम में आपका माइंड चोक हो जाता है तो जरा तीस सेकंड का पॉज ले लो। तीन घंटे में से तीस सेकंड आपके कोई बहुत ज्यादा मैटर नहीं कर रहे होंगे अगर आपसे क्वेश्चन वैसे ही फंस रहे हैं उस टाइम पे, तो, तो डीप ब्रीदिंग करो तीस सेकंड के लिए और फिर वापस से एग्जाम एक फ्रेश मूड से करने लगो और आपकी सारी टेंशन चल जाएगी, क्वेश्चंस वापस से बनने लग जाएंगे। ये मेरे साथ प्रैक्टिकली JEE मेंस के फर्स्ट अटेम्प्ट के पहले पांच से दस मिनट में हुआ था कि मेरे से क्वेश्चंस नहीं हो रहे थे, बट ऐसे मैंने किया तो धीरे धीरे मेरे से माइंड वापस से फ्रेश हो जाते हैं, कॉन्फिडेंस आने लगता है, सारा प्रेशर रिलीज हो जाता है। तो ऐसे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। बाकी मिनिमम एट आवर्स की स्लीप आपको लेके जानी है एग्जाम हॉल, एग्जाम देने से पहले। सिक्स टू एट आवर्स कर सकते हैं, एट आवर्स में रिकमेंड करूंगा ताकि एक परसेंट भी आपको बिल्कुल भी नींद ना आ रही हो। बाकी एग्जाम पेपर खुलते ही नींद अपने आप ही सारी उड़ जाती है। होपफुली आपको ये टेन की टेन टिप्स पसंद आई होंगी और आप इन्हें जरूर इंप्लीमेंट करेंगे ताकि आप भी JEE मेंस को बिल्कुल एक टॉप रैंक के साथ क्रैक कर सके। सिमिलर वीडियो ही हम JEE advanced की तैयारी करने वाले बच्चों के लिए भी ला रहे होंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर देना और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना मत भूलना। सारी बुक्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। अगर आप पर्सनल ट्यूटर अपने लेना चाहते हैं उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप अभी के अभी जाके बुक्स भी ले सकते हैं और ट्यूटर भी ले सकते हैं ताकि आप JEE advanced को और भी ज्यादा इजीली एस कर सके। बाकी हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।